नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस channel health tricks and tips में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि क्या प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं को आलू का सेवन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। इसे लेके महिलाएं काफी ज्यादा कंफ्यूजन में रहती हैं और बहुत ज्यादा सोचती हैं कि क्या ये उनकी गर्भावस्था में सुरक्षित होगा या नहीं होगा। तो ये जानने के लिए इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा, कहीं पे भी स्किप ना करिएगा। आलू जो है ज्यादातर सब्जियों के साथ मिक्स करके बनाया जाता है, तो ऐसे में हो सकता है कि गर्भवती महिलाएं आलू का ज्यादा सेवन कर रही हों। और दोस्तों, जैसे कि प्रेगनेंसी के दौरान किसी भी चीज का सीमित मात्रा से अधिक मात्रा में सेवन करना कहीं ना कहीं प्रेगनेंसी को असुरक्षित कर सकता है, कहीं ना कहीं इसे हानिकारक बना सकता है। आलू जिसमें शुगर की मात्रा बहुत होती है, स्टार्च होता है, साथ ही कार्बोहाइड्रेट होता है, तो ये आपकी गर्भावस्था में आपको कहीं ना कहीं मधुमेह जैसी बीमारी पैदा कर सकता है। तो इसलिए गर्भवती महिलाएं इसे लेके काफी ज्यादा चिंतित रहती हैं। आलू खाना दोस्तों प्रेगनेंसी के दौरान सुरक्षित होता है, वो तब जब आप इसे सीमित मात्रा में खा रही हो। प्रेगनेंसी में अगर आप आलू का सेवन कर रही हैं तो आपको एक दिन में एक नॉर्मल जो आलू होता है उसका आधा पोर्शन ही सेवन में लेना चाहिए, यानी कि जो नॉर्मल आलू होता है उसका आधा भाग ही आपको सेवन में लेना चाहिए, तो ये आपकी गर्भावस्था के लिए सुरक्षित होगा। बात करूं उसके पोषक तत्वों की, तो जैसा मैंने आपको बताया आलू में कार्बोहाइड्रेट होता है, स्टार्च होता है, शुगर होता है, फैट होता है। इसके अलावा इसमें प्रोटीन होता है, ऊर्जा अच्छी मात्रा में होती है और साथ ही इसमें पाया जाता है फाइबर। इसके अलावा इसमें calcium, iron, potassium, magnesium, copper, zinc इत्यादि भी पाए जाते हैं। अगर आप आलू का ज्यादा सेवन करते हैं तो इसके क्या-क्या नुकसान आपको हो सकते हैं, ये बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि आलू का सेवन करने के फायदे क्या-क्या आपको हो सकते हैं। तो दोस्तों, आलू खाने का फायदा ये है कि ये जो है आपके गर्भ में शिशु के जन्म दोषों को दूर करता है, क्योंकि आलू में फॉलिक एसिड काफी अच्छी मात्रा में पाया जाता है। क्योंकि आलू में कार्बोहाइड्रेट होता है जो कि आपके वजन बढ़ाने में काफी ज्यादा सहायक होता है। इसमें विटामिन सी भी होता है जो कि महिला के शरीर में प्रभावी रूप से एंटीऑक्सीडेंट का कार्य करता है और शरीर को फ्री रेडिकल्स के दुष्प्रभावों जैसे समय से पहले प्रसव होना या फिर गर्भपात होना जैसी समस्याओं से बचाता है। गर्भवती महिला की रोग प्रतिरोधक क्षमता भी मजबूत होती है और महिलाओं को छोटी मोटी जो बीमारियां हैं जैसे कि सर्दी, खांसी, जुकाम इत्यादि की जो समस्या है वो इस दौरान तुरंत नहीं होती है। आलू में दोस्तों फाइबर भी पाया जाता है जो कि महिला को इस दौरान होने वाली कब्ज और गैस की समस्या से आराम दिलाने में भी काफी ज्यादा मददगार होता है। लेकिन इसको अधिक मात्रा में सेवन में लेने से आपको इसके दुष्प्रभावों को भी झेलना पड़ सकता है, जैसे कि इसमें गर्भ में शिशु को स्पाइना बिफिडा नाम की बीमारी का सामना करना पड़ सकता है, वो भी तब जब आप हरे आलू का सेवन करती हैं। और ऐसे जन्म दोष होने पर गर्भ में शिशु के मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी में इसका असर हो सकता है, कहीं ना कहीं इन्हें क्षति हो सकती है। इसके अलावा अधिक मात्रा में इसका सेवन करने पर आपको मधुमेह का खतरा हो सकता है। इससे आपके शरीर में, आपके रक्त में शुगर लेवल बढ़ सकता है, जिससे कि आपको इस दौरान शुगर की प्रॉब्लम हो सकती है और इस दौरान शुगर की प्रॉब्लम होना आपके लिए तो खतरनाक होता ही है, साथ ही गर्भ में शिशु के लिए खतरनाक होता है और ये जो है आपकी डिलीवरी के समय आपको दिक्कत दे सकता है। अधिक मात्रा में आलू का सेवन आपको आंत संबंधी समस्याएं दे सकता है और ये इसमें मौजूद ग्लाइकोलाइट्स की वजह से होता है, जिस वजह से आपको पाचन संबंधी दिक्कत हो सकती है और आपको अपच की समस्या शुरू हो सकती है। और अंत में आपको बता दूं कि इससे आपको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या भी हो सकती है अगर आप आलू का सीमित मात्रा से अधिक मात्रा में सेवन करती हैं। तो ये चीजें आप ध्यान रखिए कि आपको सीमित मात्रा में आलू का सेवन करना है तो आपको कोई नुकसान नहीं होगा। कितनी मात्रा में करना है ये मैंने आपको बता ही दिया है। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। आपकी गर्भावस्था को सुरक्षित बनाना और स्वस्थ रखना ही हमारे इस channel health tricks and tips का उद्देश्य भी है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा और हमारे इस channel health tricks and tips में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching. फिर मिलूंगी आपसे नई वीडियो में। Till then stay happy, stay healthy.